हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो जिस आईपीओ का इंतजार हम लोग पिछले एक साल से कर रहे थे, फाइनली वो आईपीओ आने जा रहा और वो आईपीओ आपको फोर्थ ऑफ मई को ओपन होने जा रहा। और ये आईपीओ है आपका एलआईसी का आईपीओ। पहले ये आईपीओ मार्च के मंथ में आने जा रहा था और आईपीओ का साइज होने वाला था सिक्सटी थाउजेंड करोड़, लेकिन उस टाइम पे रसिया यूक्रेन के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट था उसके कारण से इसको पोस्टपोन करना पड़ा। अभी आईपीओ फोर्थ ऑफ मई को ओपन होने जा रहा और नाइन्थ ऑफ मई को क्लोज हो जाएगा। अब यहाँ पे एक और चेंजेस किया गया, जो आईपीओ का साइज पहले सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का रहने वाला था उसको घटा के ट्वेंटी वन थाउजेंड करोड़ कर दिया गया है। तो अब ये आईपीओ हमें ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा और वैल्यूएशंस भी इसका काफ़ी ठीक ठाक रखा गया। तो इस वीडियो में हम LIC IPO के ओवरव्यू को देखेंगे, इसके पॉजिटिव्स निगेटिव्स के ऊपर बात करेंगे, इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करेंगे, इसके वैल्यूएशंस के ऊपर बात करेंगे, इसके पीयर्स से हम इसका कंपेरिजन करेंगे और हम देखेंगे कि हमें यहाँ से लिस्टिंग गेन्स मिल रहा है नहीं मिल रहा, या ये आईपीओ लॉन्ग टर्म के लिए सूटेबल है या नहीं है। हम जो आईपीओ का एनालिसिस करते हैं क्यों करते हैं, सिर्फ हमें दो चीज़ पता करना रहता है। सबसे पहला कि ये आईपीओ हमें लिस्टिंग गेन्स देगा या नहीं देगा, यानी लिस्टिंग डे के दिन ये हमें प्रॉफिट बना के देगा या नहीं देगा। दूसरा मोटो ये रहता है कि ये आईपीओ लॉन्ग टर्म के लिए सूटेबल है या नहीं है। तो हमारा भी मेन मोटो यही रहता है कि आपको यहाँ पे एकदम टू द पॉइंट एनालिसिस करके बताएं कि इस आईपीओ से आपको लिस्टिंग गेन्स मिलेगा या नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा तो कितना मिल सकता और उसके लिए हमें कितना रिस्क लेना पड़ेगा और उसके बाद लॉन्ग टर्म के लिए सही है या नहीं है। तो चलिए इस आईपीओ का एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पे अब हम LIC IPO के ओवरव्यू के ऊपर बात करना चाहेंगे। अगर आप LIC IPO के ओवरव्यू के ऊपर बात करें तो ये आपका है life insurance corporation of India, जो कि इसका पूरा नाम है। ये इंडिया का one of the leading life insurance company है, जो कि फॉर्म हुआ था आपका 1956 में। और आप इसको इन्वेस्टमेंट फॉर्म भी बोल सकते हैं। क्यों इसको हम इन्वेस्टमेंट फॉर्म बोल रहे हैं वो आपको आगे जब एक्सप्लेन करूंगा तब समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम LIC IPO के कुछ और इंटरेस्टिंग सा डिटेल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे, जिसके ऊपर मैं शायद आपको आइडिया ना हो। तो जो एलआईसी फॉर्म हुआ था वो 245 इंश्योरेंस कंपनी को मर्ज करके फॉर्म किया गया था। इसके अलावा यहाँ पे आप कुछ और हाईलाइट्स को देख सकते हैं। ये आप हमारे website equity2commodity dot in पे विजिट करके देख सकते हैं। इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन भी पहले से मिल गया होगा क्योंकि आईपीओ पहले से पॉपुलर है। तो डायरेक्ट अब हम इसके स्ट्रेंथ के ऊपर बात करना चाहेंगे। उससे पहले हम इसके आईपीओ ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे, जिसके ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। लेकिन इस आईपीओ में आईपीओ ऑब्जेक्टिव काफ़ी क्लियर है। गवर्नमेंट अपना 3.5% स्टेक बेच रही है, जिससे गवर्नमेंट को कितना मिलेगा, 21,000 करोड़ मिलेगा। पहले गवर्नमेंट यहाँ से लगभग पैंसठ हज़ार करोड़ लेने के बारे में सोच रहा था, लेकिन अब वो कम करके अपना सिर्फ 3.5% स्टेक बेच रहा है, उसके बदले गवर्नमेंट को यहाँ पे 21,000 करोड़ का रुपया मिलने वाला है। बाकी और कोई इसके पीछे आईपीओ ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो अब हम इसके पॉजिटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो अगर हम LIC IPO के एयूएम यानी एसेट्स अंडर मैनेजमेंट की बात करें तो इसका 2020 में यानी एफ वाई ट्वेंटी में था 16.8 ट्रिलियन, जो कि आपका एफ वाई ट्वेंटी वन में इंक्रीज होके हो गया है 36.7 ट्रिलियन। तो देख सकते हैं लास्ट एक फाइनेंस ईयर में कितना ज़बरदस्त इंक्रीजमेंट देखने को मिला है इसके एयूएम में। इससे आप इसके डोमिनेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं और डोमिनेंस का अंदाज़ा लगाने के लिए आप इसके मार्केट शेयर को भी देख सकते हैं। इंश्योरेंस फील्ड में जिसका मार्केट शेयर है लगभग आपका चौंसठ परसेंट से लेके सत्तर परसेंट के आसपास इसका मार्केट शेयर है, जबकि जो सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है उसका मार्केट शेयर की मैं बात करूं तो उसका मार्केट शेयर आपका seven point seven nine percent है, यानी उसका मार्केट शेयर आपका डबल डिजिट में भी नहीं है। तो इससे आप इसके डोमिनेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं किस हद तक इंश्योरेंस मार्केट में ये अपना डोमिनेंस बनाए हुए है। इसका जो कंप्यूटर है दूर दूर तक इसके क्लोज भी नहीं है। वहीं अगर हम मार्केट शेयर की बात करें in terms of number of policies और नंबर ऑफ स्कीम जो कि एफ वाई ट्वेंटी वन में बेचा गया, इशू किया गया एल आई सी की तरफ से, तो उसमें भी इसका जो मार्केट शेयर है वो आपका 74.6% के करीब मार्केट शेयर है। तो हर लिहाज से ये अपने कंप्यूटर से बहुत आगे है, मीलों आगे है, इसमें आप बोल सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको एक और फैक्ट बताना चाहूँगा जिससे आप थोड़ा सा सरप्राइज भी हो जाएंगे। अगर हम एल आई सी कितना एसेट मैनेज करता है उसके ऊपर बात करें तो ये आपका मैनेज करता है 39 लाख करोड़। जी हाँ, ये लार्ज अमाउंट है और इतना मैनेज करता है। अगर आप इस अमाउंट को म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री से कंपेयर करें तो जितना म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री कंबाइंड सारा म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री मिलके जितना एसेट्स मैनेज करता उससे कहीं ज़्यादा अकेले एल आई सी एसेट्स मैनेज करता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एल आई सी का जो एसेट्स मैनेजमेंट है वो भी कितना ज़बरदस्त है। इसलिए मैंने आपको बोला कि इसको आप एज ए इन्वेस्टमेंट फर्म भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक और फैक्ट बताना चाहूँगा जिससे आप थोड़ा और सरप्राइज हो सकते हैं। इसका कंप्यूटर जो भी है, चाहे वो S B I life insurance हो या H D F C life insurance हो या फिर I C I C I life insurance हो, उस सब का जितना मार्केट शेयर है उससे कहीं ज़्यादा एल आई सी को एनुअली डिविडेंड मिलता है जितना वो इन्वेस्टमेंट कर रखा है उस लिहाज से। तो इसका सिर्फ इंश्योरेंस सेक्टर पर डिपेंडेंस नहीं है, मल्टीपल सेक्टर है जहां पे इसका डिपेंडेंस है। उसके अलावा एक और चीज़ आप सुन के सरप्राइज हो जाएंगे, अगर आप टोटल स्टॉक मार्केट में जितना लिस्टेड स्टॉक उसके वैल्यूएशंस का अंदाज़ा लगाएं या उसको वैल्यूएशंस को फाइंड करें तो 4% जो कि है वो आपको एल आई सी के पास मिल जाएगा। कहने का मतलब यह है कि जितना भी लिस्टेड कंपनीज है इंडिया में उन सब के मार्केट कैप को अगर आप जोड़ दें तो 4% आपको एल आई सी के पास स्टेक मिल जाएगा, यानी 4% टोटल स्टॉक मार्केट जितना लिस्टेड कंपनी है 4% वैल्यूएशंस आपका एल आई सी के पास है। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका इन्वेस्टमेंट भी कितना ज़बरदस्त है। तो वहीं अब हम इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे जिस पे आपको ध्यान देना पड़ेगा अगर आप इस आईपीओ में अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो। एक जो सबसे बड़ा निगेटिव है कि इसका जो पॉलिसी ग्रोथ है वो थोड़ा सा कम दिख रहा है, क्योंकि LIC IPO पहले ही अपने पीक पे है, पहले ही इतना ज़्यादा मार्केट शेयर मैनेज किए हुए कि इसके बाद जो ग्रोथ है वो थोड़ा सा यहाँ पे हमें स्लो होता हुआ दिख रहा है, जबकि इसका जो कंपटीटर है चाहे वो एसबीआई हो या फिर एचडीएफसी हो वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो करता हुआ दिख रहा है और LIC IPO धीरे धीरे अपना मार्केट शेयर भी लूज कर रहा है। दूसरा निगेटिव ये है कि एलआईसी के पास मोर देन 1 लाख एम्प्लॉय है। नंबर ऑफ एजेंट तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर हम एम्प्लॉय की बात करें तो 1 लाख से ज़्यादा है और सच लार्ज वर्कफोर्स को मैनेज कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। ये इसके लिए चैलेंजिंग हो सकता है और ये इसके लिए डिफिकल्ट टास्क आने वाले टाइम में हो सकता है।
वहीं एक और चीज़ यहाँ पे डिफिकल्टी है कि इसका जो वैल्यूएशन है उसका हम सही सही अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि इसको जो पॉलिसी का पैसा मिलता वो मैच्योरिटी पीरियड के बाद कस्टमर्स को वापस भी करना होता है, क्योंकि वो एज ए इन्वेस्टमेंट के रूप में भी काउंट किया जाता है। तो उस लिहाज से उसको हम एज ए रेवेन्यू ट्रीट नहीं कर सकते हैं। इस लिहाज से इसका सही सही जो वैल्यूएशन है उसका अंदाज़ा लगा पाना भी बहुत मुश्किल है। इसलिए जो भी इसके फंड मैनेजर होते हैं उनको भी अच्छा खासा टाइम लगा था इसके वैल्यूएशंस का अंदाज़ा लगा पाना। तो यहाँ पे अब हम LIC IPO के डिटेल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे। आईपीओ आपको फोर्थ मई को ओपन होगा, नाइन्थ मई को क्लोज हो जाएगा। प्राइस बैंड जो इसका रखा गया वो नाइन हंड्रेड टू रुपीज़ से लेकर nine forty nine rupees पर शेयर रखा गया। फ्रेश इश्यू की बात करें जिसमें कुछ भी फ्रेश इश्यू नहीं है, नील बटे सन्नाटा, सारा का सारा ओ एफ एस यानी ऑफर फॉर सेल में रखा गया। इक्कीस हज़ार करोड़ का ओ एफ एस है और इक्कीस हज़ार करोड़ का I P O size भी है। इसका जो लॉट साइज है वो 15 शेयर्स है। अगर आप इस आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो 15 शेयर्स ही मिनिमम आप अप्लाई कर पाएंगे, नहीं तो 15 के मल्टीपल में अप्लाई कर पाएंगे। कुछ और बेसिक डिटेल्स के ऊपर बात करना चाहें तो यहाँ पे हम अगर हम इसके फेस वैल्यू की बात करें तो इसका फेस वैल्यू रुपीज़ टेन पर रखा गया। रिटेल एलोकेशन भी अच्छा खासा दिया गया, 35% रिटेल एलोकेशन दिया गया है। सिर्फ एलोकेशन ही नहीं बल्कि यहाँ पे पॉलिसी होल्डर, रिटेल और एम्प्लॉय के लिए भी डिस्काउंट दिया गया। अगर आप एलआईसी के पॉलिसी होल्डर हैं तो यहाँ पे आपको 60 का डिस्काउंट मिलता है, ये लगभग आपको यहाँ पे 7% का एडिशनल डिस्काउंट मिल रहा है। और अगर हम अपर प्राइस बैंड की बात करें तो आपका जो आईपीओ अप्लाई होगा वो 889 के प्राइस पे आपको आईपीओ मिलेगा अगर आप एलआईसी के पॉलिसी होल्डर हैं तो। अगर आप रिटेल हैं या फिर एलआईसी के एम्प्लॉय हैं तो आपको यहाँ पे 45 रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा। और अगर हम यहाँ पे अपर प्राइस बैंड के बेसिस पे बात करें तो आईपीओ का जो अलॉटमेंट होगा वो होगा आपको 904 रुपीज़ पे। तो अगर आप एलआईसी के एम्प्लॉय हैं या फिर रिटेल कोटा से अप्लाई कर रहे हैं तो लगभग आपको 5% का एडिशनल डिस्काउंट ही मिल जा रहा है। यानी रिटेल के लिए अभी आईपीओ काफ़ी सेफ है क्योंकि यहाँ पे आपको 5% का कुशन मिल जाता है और पॉलिसी होल्डर है तो आपको 7% का कुशन मिल जाता है। और ये आईपीओ मिनिमम देगा तो आपको लगभग 10% का रिटर्न जरूर देगा एज ए लिस्टिंग गेंस। तो ओवरऑल अगर आप पॉलिसी होल्डर है तो यहाँ पे आपको जो रिटर्न मिल सकता है वो 17% करीब मिल सकता है और मिनिमम रिटेल कोटा से तो आपको 15% करीब एज ए लिस्टिंग गेंस मिल सकता है। लॉन्ग टर्म में ये आपको अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है, लेकिन लिस्टिंग गेंस की बात करें 15% मिनिमम आप रिटेल कैटेगरी से हैं तो उम्मीद कर सकते हैं और पॉलिसी होल्डर है तो आप 17% तक की रिटर्न की उम्मीद कर सकते हैं एज ए लिस्टिंग गेंस। बाकी इसके ऊपर हम और डिटेल से आगे बात करेंगे। अब यहाँ पे एक और कंफ्यूजन रहता है कि अगर आप एलआईसी के पॉलिसी होल्डर हैं तो आप पॉलिसी होल्डर कोटा से भी अप्लाई कर सकते हैं एक लॉट, और उसके अलावा आप अलग से एक और आप रिटेल कोटा से भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप एम्प्लॉय हैं तो आप एक और एम्प्लॉय कोटा से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप सिंगल पैन पे थ्री अलग अलग कैटेगरी से अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऊपर हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम इसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे। बाकी इसका लिस्टिंग होता है एनएसई और बीएसई पे भी होने जा रहा है।
तो यहाँ पे नीचे इस आईपीओ का टाइमलाइन भी देख सकते हैं, कब आईपीओ लिस्ट होगा, कब आपको रिफंड मिलेगा, अगर अलॉटमेंट नहीं मिलता, अलॉटमेंट मिल जाता है तो कब आपको ये शेयर्स डीमेट में आएगा, वो सारा कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एलआईसी का इन्वेस्टमेंट कौन-कौन से कंपनी में, वो भी यहाँ पे आपको जानना जरूरी है, उसके ऊपर यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये सारा कुछ डिटेल्स आप हमारा website equity community dot in पे विजिट करके भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा में उसका लगभग 4.80% का स्टेक है, बायोकॉन में भी उसका 4.11% का स्टेक है, पीटीसी इंडिया में उसका 5.96% का स्टेक है, एबीबी पावर में उसका लगभग 4.4% का स्टेक है, इंडियन ओवरसीज बैंक में इसका लगभग आपका 1.21% का स्टेक है, रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे इसका 2.68% का स्टेक है। बाकी इसके अलावा और भी बहुत सारी कंपनियां देख सकते हैं, इसमें इसका नंबर ऑफ स्टेक कितना। इसके अलावा बहुत सारे अदर कंपनीज है जिसमें इसका और भी ज़्यादा स्टेक है। रिलायंस इंडस्ट्री में आपका एचडीएफसी बैंक में है, आईसीआईसीआई बैंक में है, इन सब में भी इसका अच्छा खासा स्टेक बना हुआ है, तो वो सब भी देख सकते हैं। तो इसलिए इसको मैंने एज अ इन्वेस्टमेंट फर्म भी बोला था, इसको आप एज ए इन्वेस्टमेंट फर्म भी ट्रीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम मोस्ट इंपॉर्टेंट LIC IPO के फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करना चाहेंगे, और LIC IPO का फाइनेंशियल्स तो बेहतरीन है ही, फिर भी यहाँ पे हम देख लेते हैं। अगर हम इसके टोटल इनकम की बात करें तो देख सकते हैं year on year total income आपका कंटिन्यूसली ग्रो कर ही रहा और first half of F Y twenty two में भी टोटल इनकम जो है वो काफ़ी बेहतरीन है। टोटल एसेट की बात करें तो ये भी आपका कंटिन्यूसली ग्रो करता ही जा रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो ये भी काफ़ी शानदार है। तो फाइनेंशियल्स लिहाज से देखें तो ये काफ़ी बेहतरीन है, फाइनेंशियल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे अब हम LIC IPO के वैल्यूएशंस के ऊपर बात करना चाहेंगे। सबसे पहले अगर आप ईपीएस को देखो तो 4.70 के है, जो कि थोड़ा सा बिलो एवरेज है, लेकिन ठीक ठाक आप मान सकते हैं। रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें तो ये आपका 45.65 के करीब है। बाकी और भी डेटा अवेलेबल नहीं हुआ, जैसे अवेलेबल होता है आप हमारे website equity community dot in पर आके चेक कर सकते हैं। अगर आपको LIC IPO का सटीक वैल्यूएशंस फाइंड करना है तो इसको इसके पीयर्स से कंपेरिजन करना पड़ेगा। और इंश्योरेंस फील्ड में जो दूसरे नंबर पे आता है आफ्टर एलआईसी, वो आता है आपका H D F C life. H D F C life की अगर हम मार्केट शेयर की बात करें, देख सकते हैं इसका मार्केट शेयर है one lakh fourteen thousand five hundred crore के करीब, जबकि LIC IPO का जो मार्केट कैप है वो है आपका 6 लाख करोड़ के करीब, यानी आपका H D F C life से लगभग आपका 6 गुना बोल सकते हैं, 6 गुना के करीब इसका मार्केट कैप है। जबकि अगर आप मार्केट शेयर की बात करें तो मार्केट शेयर बहुत ज़्यादा है, मार्केट शेयर लगभग आपका 10 गुना से करीब ज़्यादा है। तो इस लिहाज से अगर ये अपना वैल्यूएशंस 10 गुना ऊपर भी रखता है, यानी 10 लाख करोड़ भी रखता है, फिर भी कोई दिक्कत नहीं होता, थोड़ा सा ओवर वैल्यू जरूर होता, लेकिन हम उसको एज ए फेयर वैल्यू भी काउंट कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे क्या किया, LIC IPO ने अपना वैल्यूएशंस कम रखा, यहाँ पे लिस्टिंग गेंस का स्कोप अच्छा खासा अब जाके यहाँ पे हमें मिला है। तो वैल्यूएशंस कम रखने का ये आईपीओ अब बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया। अब यहाँ पे लिस्टिंग गेंस के चांसेस भी इंक्रीज हो गए और आईपीओ जो इतना अट्रैक्टिव रखा है और आईपीओ का साइज भी कम किया गया, ये देखते हुए ग्रे मार्केट में इसका डिमांड भी इंक्रीज हुआ है। बाकी यहाँ पे हम इसका कंपेरिजन एसबीआई लाइफ से भी करना चाहेंगे क्योंकि ये भी इसका कंपटीटर आता है और इसका भी मार्केट कैप आपका एक लाख करोड़ से ऊपर है। और इससे भी अगर हम कंपेयर करें तो इससे भी उसका जो वैल्यूएशन है वो छः गुना ज़्यादा है, बिल्कुल छः गुना ज़्यादा बनता है, इवन उससे ज़्यादा भी बनता है। अगर यहाँ पे ये आठ गुना ज़्यादा भी रहता तो हम कुछ नहीं बोल सकते थे, उसको हम as a fair valued count कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे वैल्यूएशन थोड़ा सा कम किया गया, थोड़ा सा स्कोप छोड़ा गया, जिसके कारण से मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि जो फ्रेश डेटा आया है जिसमें आईपीओ का साइज भी कम किया गया और वैल्यूएशंस भी एक ठीक ठाक रखा गया, उस लिहाज से ग्रे मार्केट में भी अब डिमांड बढ़ा है। पहले जब ये आपका साठ हज़ार करोड़ का आईपीओ आने जा रहा था और उस टाइम पे जो वैल्यूएशंस था मार्च के टाइम में, तो उस टाइम पे इसका जो ग्रे मार्केट में डिमांड था वो निगेटिव में आ गया था, यानी ग्रे मार्केट में ये निगेटिव में ट्रेड कर रहा था। लेकिन अब जाके ये ग्रे मार्केट में आपका प्रीमियम पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो ग्रे मार्केट में इसका कैसा डिमांड है, चलिए उसके ऊपर बात करते हैं, फिर आपको एकदम क्लियर डायरेक्शन मिलेगा कि इस आईपीओ में आपको अप्लाई करना या नहीं करना। उसके बाद हम बताएंगे कि लॉन्ग टर्म के लिए भी सुटेबल है या नहीं है। उससे पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि मिस हो गया था, LIC IPO का ग्लोबल प्रेजेंस और ग्लोबल पीयर से भी आप कंपेरिजन हमारे website equity community dot in पे आके चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो एसोसिएशन है वो बहुत सारे, अ, ग्लोबल कंपनी के साथ भी है, just like L I C B S C Bahrain का है, एल आई सी नेपाल है, एल आई सी लंका, यानी इसका बहरीन, नेपाल और लंका में भी, श्रीलंका में भी प्रेजेंस अच्छा खासा दिखाया गया है। इस लिहाज से अगर आप और नीचे की तरफ आते हैं तो और कंपनी में इसका प्रेजेंस दिखेगा। आप देख सकते हैं इसका प्रेजेंस आपको केनिया में भी दिखेगा, सऊदी में भी, सऊदी कंपनी के साथ ही आपका ज्वाइंट वेंचर में काम कर रहा है, बांग्लादेश में भी काम कर रहा है और सिंगापुर में भी ये इसका एक फुल्ली सब्सिडियरी कंपनी है जिसका नाम है L I C Singapore private limited, जो कि LIC IPO का फुल्ली सब्सिडियरी है। तो अगर आप सोच रहे थे कि LIC IPO का कामकाज सिर्फ इंडिया में ही चलता है तो ऐसा नहीं है, इंडिया से बाहर भी अपने ये पैर पसार चुका है और इसका जो कंपेरिजन होता है वो ग्लोबल लीडर से होता है। ग्लोबल लीडर में जो भी इंश्योरेंस फील्ड की कंपनी है उससे इसका कंपेरिजन होता है। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ और इंटरेस्टिंग सा फैक्ट बताना चाहूँगा जो कि शायद आपको पता ना हो। एलआईसी के पास जो टोटल नंबर ऑफ पॉलिसी है वो 286 मिलियन नंबर ऑफ पॉलिसीज है। अगर हम यहाँ पे ग्लोबल लेवल पे कंपेयर करें तो ये जो आपका नंबर ऑफ पॉलिसीज बनता वो जो वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री है पॉपुलेशन वाइज, उससे ज़्यादा एलआईसी के पास नंबर ऑफ पॉलिसीज है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना लोग जुड़े हुए हैं एलआईसी के साथ। अगर हम यहाँ पे एक और चीज़ बात करना चाहेंगे कि एलआईसी का जो कंपटीशन हो रहा है वो ग्लोबल पीयर्स के साथ कंपटीशन हो रहा है और वहाँ पे भी अपना ये डोमिनेंस दिखाए हुए हैं। अगर हम यहाँ पे आरओई की बात करें तो उस लिहाज से ग्लोबल कंपटीटर जो भी है उस सबसे ज़्यादा आरओई आपका किसका है, एलआईसी का है। यहाँ पे आप कंपटीशन देख सकते हैं।
आपका पिंग ए एन इंश्योरेंस जो कि चाइना का है उसका आरओई आपका है 19.5%, जबकि एलआईसी का है 82%, बहुत ज़्यादा है। एबीवा पीएलसी जो कि ब्रिटेन का, उसका आरओई है 14.8% जस्ट। चाइना लाइफ इंश्योरेंस का अगर हम बात करें तो इसका भी जो आरओई है वो है 18.9%। तो आरओई के मामले में इसका जो ग्लोबल पीयर्स है जिससे हम कंपटीशन कर सकते हैं ग्लोबल लेवल पे, उससे बहुत आगे है। तो ये डोमिनेंस ना सिर्फ इंडिया में बल्कि ग्लोबल लेवल पे भी इंश्योरेंस फील्ड में ये अपना डोमिनेंस बनाए हुए है। आगे हम GMP पे आएंगे, उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। एलआईसी का प्रॉफिट शेयरिंग प्लान है। अभी तक जो एलआईसी का प्रॉफिट आता था वो 95% प्रॉफिट कहाँ जाता था, उसके पॉलिसी होल्डर को जाता था। लेकिन अब यहाँ पे पोस्ट आईपीओ यानी आईपीओ के बाद इसमें कुछ चेंजेस होगा और यहाँ से 10% प्रॉफिट जो होगा वो कहाँ पे बटेगा, वो आपका शेयर होल्डर में बटेगा। तो वो शेयर होल्डर के लिए एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है, पॉजिटिव न्यूज़ है कि इस आईपीओ से आप अच्छा खासा डिविडेंड की भी उम्मीद कर सकते हैं, यानी ये आपको डिविडेंड भी देता हुआ दिखेगा और ये आपका हाई पेइंग डिविडेंड कंपनी भी बन सकता है। इस लिहाज से अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड करते हैं तो अट्रैक्टिव बनेगा, क्योंकि अच्छा खासा डिविडेंड भी दे देगा और उसके बाद ये आपको जो ग्रोथ दिखाएगा उससे बेनिफिट तो आपको मिलता ही रहेगा। यहाँ पे अब हम LIC IPO के ग्रे मार्केट प्रीमियम के ऊपर बात करना चाहेंगे और ये जो डेटा है ये आपका कोई ऑथराइज डेटा नहीं है, ये आपका एक स्पेकुलेटिव डेटा है, जो स्पेकुलेशन है उसके बेसिस पे इसका ग्रे मार्केट में डिमांड बढ़ता है। तो दो दिन से जो ग्रे मार्केट में डिमांड था वो आपका थर्टी एट रुपीज़ के करीब था, जो कि थोड़ा सा घटा स्लाइटली, वो पच्चीस रुपये पर शेयर्स के करीब आ गया। और इसका लॉट साइज है आपका लगभग फिफ्टीन के करीब होगा। तो फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी फाइव अगर आप यहाँ पे करते हैं तो अभी के हिसाब से थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ के करीब एज ए लिस्टिंग गेंस की उम्मीद कर सकते हैं, जो कि बहुत कम है। आने वाले टाइम में थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता है, लेकिन आज की डेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सिर्फ तीन सौ पचहत्तर रुपये लिस्टिंग गेंस के करीब मिलता हुआ दिख रहा है। अगर ये इसका GMP फिफ्टी रुपीज़ के करीब भी आता है, फिर भी अगर आप यहाँ पे फिफ्टीन इंटू पंद्रह करते हैं तो ये होगा आपको लगभग सेवन फिफ्टी रुपीज़ के करीब। तो ग्रे मार्केट में जो डिमांड है वो देखते हुए ये आईपीओ आपको लगभग वन थाउजेंड के करीब एज ए लिस्टिंग गेंस दे सकता है। जबकि अगर आप रिटेल कोटा से अप्लाई करते हैं या फिर पॉलिसी होल्डर कोटा से अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपको पाँच से सात परसेंट का आप प्रॉफिट और जोड़ सकते हैं। उस तरीके से आपको एज ए लिस्टिंग गेंस के रूप में प्रॉफिट मिल सकता है। तो लिस्टिंग गेंस के लिहाज से वो उतना अट्रैक्टिव नहीं दिख रहा है। अगर आपका पर्पस सिर्फ और सिर्फ लिस्टिंग गेंस कमाना है तो फिर LIC IPO को आप यहाँ पे अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि सिर्फ लिस्टिंग गेंस के लिए जाना यहाँ पे थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। लेकिन अगर आपका view medium to long term है तो फिर आप इस आईपीओ में डेफिनेटली अप्लाई कीजिए, ये आईपीओ आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकता है। लेकिन आने वाले टाइम में ये आपका चेंज भी हो सकता है, उसके लिए आप हमारे वेबसाइट Equity2Commodity dot in पे विजिट करते रहिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म का व्यू रखते हैं तो आप डेफिनेटली इस आईपीओ में अप्लाई कीजिए। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। इसके ऊपर हम और भी वीडियो आपके लिए लाएंगे, उसमें आपको और इन्फॉर्मेशन क्लियर होगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।